हम बल्या जन्दपद में हैं वही धर्ती जो बीरों की धर्ती कही जाती है और टाउन हाल में है यह हमारे पीछे बापू भवन है अब देखने यह बीरों की धर्ती कही जाती है और लगातार जिस तरह से सियासी चर्चाओं का दौर जारी है हमारे साथ कुछ लोग है मुझसे रहे और इन दो लड़कों की जोडि ने अगर युगी डी को यय बात समझ में आ रही ए ठीक बात है उन्होंने कानून वे उस्ठा पर और उस पर कंट्रोल किया शारी बाते हैं लेकिन कहीं न कहीं तो कुछ जोल है उनके प्रसाशन में जोल हो या उनके पारटी में जोल हो जहां भी जोल हो जिसके कानून दो ड़कों की जोड़ी तो सफल होते डिख रही है न उत् अभई बुल्डोजार चल रहा है, लेकिन यह होना जरूरी था, कोई भी सरकार, कोई भी सस्ता सफल नहीं हो सकती थी और वो काम योगी आधिट नात्ने किया है, इसमें कहीं दोराई नहीं है. कुछ हो लोग हैं उनसे भी बात कर लेते हैं जिस तरह से मुख्यमंत्री योगी अदितनात ने कहा आज कि पहले आतंक बात बढ़ाए अब दरिंदे बनाए क्या कहेंगे देखिए भारती गंता पाटी जब से आई है प्रदेश के अंदर उत्ता प्रदेश में बहुत को ही अदमी को उखाल करके फेकने के लीए नहीं है माफियाओं के ऊपर ही बंडूजर चल sensit ऑर माफियाओं के ऊपर ही सारे कपराधिक कानून लगी है क्योंकि माफिया तो माफिय जूकि पहले जो सक्ता थी अखिलियेशंजी की उसमें क्या होता था दिन भर तो जेनरेटर करने के लिए इनों ने अपना बुल्डोजर सामने किया कि आप भैसे माने बिने नमानत जलत जड़ गए तीन दिने बीत बोले राम सकोप तब भै बिन होए नप्रीत कुछाओ लोग है उनके बीच भी चलेंगे जिस तरह से मुक्षमंत्री योग्यादित नात ने आज जो है निसाना सात्य हुए कहा कि दो लड़कों की जोड़ी पहले परिवार देखे इसके साथ उन्होंने कहा कि पहले तो आतंगबाद बढ़ाए अब धरिंदे बढ़ा रहे हैं क्या कहेंगे जी सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि योगी जी उत्तर परदेश में जो अपना सासन चला रहे हैं ये बहुत ही सुगंता से चला रहे हैं और इस कानून ब्यवस्ता पर जो लगाम उन्होंने लगाया है इसके वज़ा से जो सप्पा के परमुख लोग है वो घबडा रहे हैं इसमें नौ आनेके जो अपने सप्ता सुख जो बोग चुके हैं वो लोग जो उनके परिवार वाद जो भोग चुके हैं वो झूले तो उसको लेकर पुल भी जो है काफी जो है कि चाल रही है और रॉल डा कर रहे हैं एक देश के बाहर जा करके और देश के विरद्वोल करके आरे जक्ता फैलाने का काम कर रहे हैं यह दोनों लोगों का ऐसा गठबंदन हुआ है जिससे देश पूरा तरस्थ हो गया है आम जनता भी इनकी बाते सुनकर के तरस्थ हो जा रही है अब बदाए एस्टीएफ को इन्होंने गाली दी इन लोगोंने कानून ब्यवस्था को गाली दी इन्होंने जजों पे सवाल उठा है यह आए दिन में टीवी में देखता हूं कि मीड कासी दुकानदार कोई हमारे आता है तो हम उससे नाम पूछते हैं कि तुमारी जाती क्या है कि हम उससे उसका धर्म पूछते हैं हम ब्यवसाय करते हम खुशी से भारत में सारे लोग रह रहे हैं सारे धर्म जाती के लोग मिल्यूल करके रह रह रहते यह विपक्ष जो है के डेट का जो भी पक्ष है वो मिल्यूल करके एकदम चाहता है कि कैसे देश में आग लग जाए उच्छलों आओ लोग है उनके पास भी चलेंगे पहले इस पेसल टास्पोर्ट पे उन्होंने कहा अब देश बिरोत तक आगए क्या कहेंगे जी इसमें कहीं से दोराय नहीं है कि उत्तर प्रदेश में काफी सांतिम है महौल है और जैसा योगी जी सरकार चला रहे हैं पहले अपरात काफी बढ़े हुए थे बैपारी भी कहीं जाता था वो पता चला कि उधरी से चिंचपट के उधर खाली हाता था आज के डेट में जो माफिया है उन पे बुल्डोज है और इसके लिए मैं योगी जी को धन्यबाद देता हूं जैसा कि अभी मानली टुकड़े टुकड़े गैंक से राहुल गांधी जाके काश्मीर में पैक्ट कर लिए अब पता चला जो 370 कितना मेहनत से मेहनत से हमारे मोदी जी ने 370 वहां पे हटाया उसको अब फिर से य यह वहां पे ऐसा महौल उत्पन कर रहा है चलिए कुछ और लोग है उनके बीच भी चलेंगे धर्म जाती आतंक वाले वार सब्सक्राइब को मिलता है जब तो हो जाते हैं भसमासूर क्या कहेंगे दिखिए राहूल गांधी जी अखलेस यादव जी इलो दोनों पढ़े लिखे नौजवान हैं लड़के हैं इन लोग को पहले देशित के बारे में सोचना चाहिए न कि समाज को बाटने का परियास करना चाहिए पहले तो दोनों लोग सेना पर टिपड़ी किये अभी अख अब बताइए ये ठाकुरों के बारे में क्या सोच रहे हैं ये ठाकुरों की सरकार चल रही है ये तो सभी को लेकर चल ले हैं आप अपने कारिकाल में क्यों नहीं देखते हैं कि 85 HDM एकी जाती वर के आप कर दिये उसमें आपको जाए थी HDM एक जातकी लोग नहीं नाया था कुछ समय उपर से अदेश था कि दो विशेश वर्गों का अपराधिक मने फैयार दर्ज नहीं करना है योगी जी तो सबका साथ सबका विकास लेकर चल ले हैं उनकी बीच भी चलेंगे अब देखा जाए तो ठाकुर फोर्स और देश बिरोद तक बात आ गई देश बिरोद और ठाकुर फोर्स जो आपने बात किया है ठीक न तो अभी बहुत सारे लोग बहुत कुछ कहें यह इनकी जो एस्टीएफ है जो इनका बुल्डोजर है जो यह सवभाग से इसमें से जितने लोगों से आपने बात किया सब लोग बैपारी बर्ग से आते हैं अभी बलिया में हिंदुस्तान में मैं तो अपने फोस में पहली बात देखा एक बैपारी लाइब आ करके आत्मातिया कर लिया बुल्डोजर का तेल खतम हो गया बलिया में और टायर पंचर हो गया वह बुल्डोजर महीं चला और वह अपराधी आज भी खुले आम कम से कम 10-20 लाइक का ब्रैसलेट पहन करके हाथ में और गर्दन में सोने की दुकान ले करके और महनी महनीगारियों से इसी सहर में ये बैपारियों का और हम जैसे शरीफ आदमी को आम आदमी को चिरहाते हुए घुमते हैं उस समय जोगी जी का न्याय नहीं गया जवाब जानलेते हैं कुछ हो लोग हैं उनसे जवाब है यह कह रहा है बलीया में बैपारी का जाहती है और कुछ शाड़े सास सालों में कुछ विकास नहीं हुआ लगातार सभा जाखा रहे हैं देखिए ऐसा नहीं है कि विकास नहीं हुआ है अभी माली जए गरेंड एक्सप्रेसवे बन रहा है रेलेवे में आप देख लीजे कि पहले रेलेवे में क्या था बलिया का शांसद जो विरंदर सी मस्त थे पहले वो ऐसे शांसद उनकी हैसियत है कि परधानमंतरी के छेतर से ट्रेन को जो है बनारस्क तक जो चलती सी टेन उसको खीज के बलिया तक लाएं हैं उसके बाद पुर्वांचल एक्सप्रेसे वे आप देख रहे हैं उसको लिंक किया जा रहा है उसके बाद लाइन डाडर जहां पर छिनाईती डखाईती इस तब की घटनाई आम हुआ करती थे साम को हम लोग लिकलते थे तो डरते थे कि मतलब घर सुरचित पहुच पाएंगे कि नहीं आज लाइन डाडर इतनी अच्छी है कि कम से कम लोग 12 बजे एक बजे रात को कभी भी जा सा कहीं कोई बात नहीं है कुछ आओ लोग है उनके बीच भी चलेंगे धर्म जाती आ आम जनमानस भाईचारे की जिंदिगी जीता है लेकिन बलिया के अगर बात हो रही है तो बलिया में सहित पूरे उत्तर प्रदेश में और देश में जिस तरीके का माहौल है जो हमारा यहां बैपारी समाज सभी लोग हम लोग बैपारी समाज से आते हैं और हम लोगों ने उसमेंगे फिल्घे decrease और प्लिया में इस टीज़ की जरूरत है जो नहीं हो रहा है क्रिर एक बहुत कुछ यहां ज़ने पर और जिताने का काम किया और यहीं बांजडी में एक यादो जी ने पंडी जी का गणासे से मार करके सर फाड करके दो टुकडा कर दिया पूछे लोग गय थे एक बैयान भी आया हो खलिस यादों का क्यों क्योंकि वो यादों ने मार दिया था इसलिए उस पर बैयान नहीं जाएगा और ऐसी चुन-चुन करके वही मैं यह नहीं कहता कि पूरा लोग उनके वीच भी चलते हैं मुख्यमंत्री योग्यादितनात ने आज कहा कि दो लड़कों की जोड़ी अपना परिवार देखे क्या करें जी निश्चित तोर पे यह दो लड़कों की जोड़ी उन्होंने बोला है यह लोग पढ़ी लिखे हैं नौजवान है इनको इसे बता है हमारे भाई साब नांकी एक देश में विगुलब् सूख रही है और एक एक बिदेशों में जाके अरजक्ता की विगुलब् फूख रहे हैं तो यह दोनों लोगों पर चिंतन करने की बात है सः बात वननों ने बिल्कुल सही बोला है कुछ हो लोग हैं उनके बीज भी चलेंगे, धर्म जाती आतंके गुंडे वला गूर, विपच्छ सत्ता पाते बन जाते हैं बसमासो क्या गे। कि मान सिकता है, आज भारत में सिक्थ ही नहीं, हिंदू ही नहीं, मुसलिम भी जितने अजादी और जितनी सचनता के साथ रह रहा है, या साथ विश्व में एक रिकार्ड है, या जहां पर यह लोग रहे हैं, जो गुंडे हैं, जो गलत किये हैं, जिनकी संपत्ति किसी का राजनीत में नहीं करनी चाहिए, यह सीख हमें उन दोनों को लेनी चाहिए, और जात धर्म से हट करके देश प्रेम और देश के विकास के लिए अपनी बातों को रखना चाहिए, कुछ बोलना चाहा रहे थे, बताएं, देखिए, जो जात धर्म की बात हो रही है, उसमें यह जात धर्म नेजी भी से हैं, और राजनीत में हम लुक्चे न चाहते हुए भी यह चीज आ जा रहा है, तो इस पर सभी राजनीतिक दोलों को सयम रखने की जरूरत है योगी आदितनात लगातार इस वक्त समाजवादी पार्टी पर हमला कर रहे हैं, आज उन्होंने फिर समाजवादी पार्टी पर हमला बोला है, और उन्होंने कहा कि जो STF है, उसको स्पेशल ठाकूर फोर्स कहने वाले दरसल यही अपराधियों को पहले तैयार करते थे बिल्कुल इस समाजवादी पार्टी के नेताओं को और समाजवादी पार्टी के परवक्ताओं को ही दिक्कत होगी चुकि योगी जी चुन-चुन के जब से उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री बने हैं इतने बड़े सुबे के मुख्यमंत्री बने हैं सिंडिकेट जो था जरायम का पूरा समाज भैकाता था उनको जो है सफाया करने का काम योगी जी ने किया है और ये उनकी उपलब्दी है कि सिंडिकेट को उखार फेकने में अगर कोई सफल मुख्यमंती रहा तो योगी आदितेनाजी रहे हैं और इसलिए मैं कह सकता हूँ कि इस पेसल ठाकुर फोर्स स्टीएफ को बिपक्ष नाम दे रहा है जबकि पूरे परदेश में बिल्कुल सांती का महाल है ऐसा क्या हो गया कि एक स्टीएफ जिसने इतने बड़ी संख्या में लोगों के अंकाउंटर किया इतने बड़ी संख्या में अपराधियों को पकड़ा उसको अखलेश यादा हो जो है वो स्पेसल ठाकुर फोर्स कह रहे हैं सबसे पहले मैं इस भईया के एक बात पर कहना चाहूंगा जो भईया कह रहे हैं कि अपराधियों को अप कहीं जगए नहीं बचा है मैं सबसे पहले नाम गिना कर बता देना चाहता हूं कि अपराधियों के लिए भारती जनता पार्टी का सरण बचा है आप चाए बिनित सिंग को ले ले मिर्जापूर चाए बिर्जेश सिंग को ले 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 चाए चंदवली सुसील सिंग को ले ले माहौल है तो सिर्फ दिक्कत इन लोगों को है और इसको जातिकत समिकरण का रंग देने के लिए जो है माहौल खराब करने का काम अखले श्यादो जी कर रहा है मैं कह सकता हूँ कि जिस तरीके से पूरे उत्तर प्रदेश में भैमुक्त और अपरादमुक्त वाताबरन पुजे योगी जी की अगवाई वाली सरकार ने दिया है मैं इसके लिए योगी जी को कोटी कोटी बारम बार परणाम करता हूँ और इसी तरीके से उनका बूल्डोजर चलता रहे और गरजता रहे अपराधियों का सफाया करता रहे इसी तरीके से बेहन बेटियों के इज़त से जो लोग खेलते थे आज कहीं न कहीं जो है वो भयागरस्त है बात भी यही अगर आप देखें पिछले कुछ दिनों से चाहिए उध्याकांड हो या उसके बाद जो है कन्योज में हुई घटना हो समाजवादी पार्टी की नेताओं का नाम आ रहा है तो यही वजह लगाता रहे योगिया इतना समाजवादी पार्टी को टार्गेट कर देखें भारती जन्ता पार्टी के सरकार एकदम नाका रहा है इसके पास कोई काम है नहीं अभी नों ने कहा बाई साब ने कहा कि जो है मुक्तार अंसारी और अतिकामद इनके पास सिर्फ दो ही नाम है आज की डेट में मुक्तार अंसारी और अतिकामद जी नहीं है तो क्य आज घटनाएं बंद हो गई हैं। सबसे अच्छा जो इनका रहा है लाइन आर्डर का आप अपराधियों का जो दमन हो रहा है। एक समय में सारे अपराधी एक पार्टी में आ गए थे। अब उनके ऊपर जो कारवाई हो रही है तो पार्टी बिसेश के लोगों को थोड़ा दुख हो रहा है। अगर कारवाई होती है तो सबसे जादा परिसानी एक ही पार्टी को हो रही है। अगर होगा तो ये इनकी परिसानी है भारती जंता पार्टी की नहीं है वो काम जो हो रहा है आज के समय में जो हर अस्तर पे विकास का कारे हो रहा है। और बताने की जरूरत नहीं है पुरे प्रदेश में लाइन आर्डर की जो ब्युस्था आज के समय में है ऐसी कभी नहीं थी कारून ब्युस्था को लेकर तो बहुत सारे लोगों ये बात कह रहे हैं पहले तो बहुत नहीं बहुत सारे बात कही कि सारे माफिया गुंडा सब लोग एक पार्टी में हो गया हैं यही लोग 56 एजडियम या दो बताते थे आज तक वो 56 एजडियम के लिष्ट नहीं दे पाहे तो इसलिए कहना कुछ नहीं कानून बेवस्था अपने चरम पे हैं अभी आप ने जो कहा कि ठाकुर वाद जो मानी रश्टे दर्जी आप क्या कहना चाहरों क्या मीडिया नहीं दिखाती वह आप लोग कहा जो है आप बताई अभी जो कांड हुआ उसको आप दिखा रहे हैं अब लोग दिखाई नहीं रहे हैं आपको नहीं चला रहे हैं यह बहुत रहा हूं कि यह भारती जंता-पार्डी की सरकार से पुरे देश काम अवाम एकदम उब चुका है पस्चीम से लेके पुरवांचल चक कहीं यह लोग आप बताईए पुरे परदेश में राजक्ता क अब जाती वर्ग के लोग जो पढ़ाई कर रहे हैं जो मेहनत कर रहे हैं उनको नौकरी मिल लए है अखले सियादों की जब गौर्मेंट थी उसमें क्या होता था वर्ग विसेश के लोगों को आजादी दी जाती थी वर्ग विसेश के लोगों को छूट दी जाती थी उनका पहले अखलेश यादो ही सारा कुछ तयार करते थे वही सारा कुछ थे ट्रिक लगा दिया जाता था इनका सेलेक्शन हो गया अब जो मेहनत करने वाले लोग थे जो मेहनत करने वाले परिक्षार्ति विद्यारती थे वो परतियोगी परिक्षाओं से बाहर उन्हें कर दिया जाता था। जो लोग पतली गली से आके और जैक और जुगार के चलते जो नोकरी पा रहे थे वो कहीं न कहीं पीछे लाइन में खड़े हैं और इसलिए जो समाजवादी पारटी के लोगों का गुसा जाएज है वो लोग उल्टा सीधा अनाप सना पारोप लगा रहे हैं योगी जी के बारे मैं कह सकता हूँ कि 24 केरेट के सुद्ध सोना है और उनके नेतरित में हचवोर हर बर्का और पूरे उत्तर प्रदेश का विकास ही विकास हो रहा है बस मैं यही कहना चाहूँगा कि योगी जी के नेतरित में फिर 2027 में चुना होगा और फिर तीसरी बार उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी की सरकार बनेगी पिछले कुछ दिनों से लगातार मुख्यमंतर योगी आजितनात समाजवादी पार्टी को टार्गेट कर रहे हैं खास करके जब कानुन विवस्था का मुद्धा होता है चर्चा होती तो उस समय समाजवादी पार्टी के जो कारकाल है उसका जखर जरूर करते हैं लखनौ से बुर्दनदी पगराना के साथ निकल शर्मा न्यूस्टेट उत्तरदेश